हेलो, नमस्कार, मैं हूँ Laxmi. मेरे YouTube channel nursing care with Laxmi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि pregnancy test कब और कैसे करना चाहिए। ये बहुत सी पहली बार प्रेगनेंसी कंसीव करने वाली लेडीज़ को ये नहीं पता होता है कि pregnancy test कब और कैसे करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से कि pregnancy test कब और कैसे करना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम आपके सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज घर बैठे साधारण सी किट में प्रेगनेंसी का पता लग जाता है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि टेस्ट सही समय पर किया जाए और समय से पहले नहीं। कुछ समय पहले घर की बुज़ुर्ग महिलाएं अपने तजुर्बे से पता लगा लेती थीं कि कौन सी महिला गर्भवती है या नहीं। कुछ समय बाद डॉक्टरों के पास जाकर यह जानकारी मिलने लगी, लेकिन आज के आधुनिक समय में हर मेडिकल स्टोर पर ऐसी pregnancy test किट मिलने लगी है जो एक दो मिनटों में ही बता सकती है कि टेस्ट करने के बाद महिला प्रेग्नेंट है या नहीं। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि यह पता होना चाहिए कि यह टेस्ट कब किया जाए। महिला के यूरिन में मौजूद एक हार्मोन्स होता है एच सी जी। एच सी जी की मौजूदगी से पता चलता है कि महिला गर्भवती है या नहीं है। यह हार्मोन्स तभी शरीर में पैदा होता है जब निषेचित अंडाणु गर्भाशय की दीवार से खुद को जोड़ लेता है। इसलिए जानकारों का कहना है कि जब महिला अपने पीरियड मिस कर जाता है उसके एक हफ्ते बाद pregnancy test करना चाहिए। इस समय तक एच सी जी की इतनी मात्रा होती है कि उसे यूरिन के ज़रिए किए जाने वाले टेस्ट से जांच किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप शादीशुदा हैं, आप भी pregnancy test करना चाहती हैं, आपका पीरियड miss हो गया है, आपको प्रेगनेंसी कंफर्म करना है, तो सबसे पहले आप pregnancy kit मंगा करके और आपको मॉर्निंग की यूरिन लेना है, सुबह का पेशाब। जब आप सुबह उठती हैं तो सबसे पहले जो पेशाब करने जाती हैं उसी पेशाब का टेस्ट करें, उसमें रिपोर्ट बहुत ही क्लियर आता है।
तो फ्रेंड्स, हम आपको टेस्ट करने का तरीका भी बता देते हैं। तो हमने लाया है एक pregnancy kit, जो टेस्ट करके हम आपको बताएँगे कि pregnancy test कैसे करें, कितना बूंद पानी डालें, सॉरी यूरिन डालें कि प्रेगनेंसी का पता। किट मेडिकल से मंगवाया है सिर्फ़ और सिर्फ आप लोग को दिखाने के लिए कि टेस्ट कैसे किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसको खोलेंगे तो इसमें एक pregnancy kit होगा, pregnancy test किट जिससे टेस्ट होगा, और एक एक ड्रॉपर है जिससे यूरिन भर के उसमें डाला जाता है। तो चलिए मैं करके दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, मैं ली हूँ नॉर्मल पानी, क्योंकि सिर्फ़ और सिर्फ आपको दिखाना है कि टेस्ट कैसे किया जाता है। फ्रेंड्स, हम पानी लेंगे, उसमें तीन बूंद डालेंगे, ज़्यादा नहीं, बस तीन बूंद डालना उसके लिए काफ़ी है। बस तीन ड्रॉप्स उसमें डालना काफ़ी है। इसके बाद आपको एक मिनट के अंदर पता चल जाएगा। इसमें लिखा होता है सी और टी। अगर सी के सामने एक लकीर बनता है तो नेगेटिव है। अगर दो लाइन सी टी दोनों के सामने दो लकीरें बन गई तो आपका टेस्ट पॉजिटिव है, यानी आपकी प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि इसमें एक ही लकीर आया है क्योंकि ये प्लेन पानी है, पीने का पानी है, हमने टेस्ट करके आपको बताया है, इसलिए नेगेटिव बता रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपका भी पीरियड miss हो गया है तो पीरियड miss hone ke छः से सात din bad आप टेस्ट कर सकती हैं। फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आगे की जानकारी हम आपको अगली वीडियो में देंगे। तो रखिए अपना ख्याल, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।